बेलकम दोस्तो आपके अपनी यूटूब चैनल एक फोल एकडमी में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे कच्छा आठवी का गडित सब्जेक्ट का जो आपका अर्दवार्सिक परिच्छा होने वाला है समय रहेंगे तीन घंटा पूरा का पूरा रियल पेपर गडित विसय का बात करेंगे जयां दोस्तो अगर वीडियो पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजे और पहला आइकन का प्टन प्रेस कर लीजे जैसे में कोई नेक्स्ट वीडियो अप्लोड करने तो आपको नोटिपिकेसन सबसे पहले प्राथो तो चलिए छातरों हम बात करते हैं विसय गडित हिंदी माध्यम का पूरा का पूरा रियल पेपर यहां पास बिद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे बिद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे पिता का नाम लिखेंगे और अपने स्कूल का नाम लिखेंगे और आपका तहसील क्या लगता है और यहां पास जिला यहां पास अनुकरमा अंकल लिखना है इसी तरह हम बात करते हैं question की जहां दोस्तो question के answer भी हम आपको साथ में ही बताएंगे तो अगर इसका pdf चाहिए तो link discussion में है बहुत सब गूर्प का आप जाकर join कर लेंगे आपको हम पूरे की पूरे pdf प्रोवाइड करा देंगे पहला प्रस्न है बहुत कलपी प्रस्न एक से दस थक है जिसमें से पहला question है हमारा जिसमें से क्या है दोस्तों पहला question हमारा प्रस्न को पढ़कर नीचे दिये गए बिकलपों में को चुनकल लिखिए इसमें पहला प्रस्ण क्या है संख्या रिखा पर माइनस तीन गुड़े तीन कामान निमन लिखित में से किस पुणांग के दहिनी योर होगा तो इसका सही अंसर है A number any minus 10 यह जो आपके स्क्रीन पर दिया गया है A number minus 10 यह answer दिया गया है इसी तरह हम दूसरे question की बात करेंगे तो दूसरा question है जो की आपके स्क्रीन पर सो रहा है दूसरा question इसमें दूसरा question है परिमे संख्या minus 12 बटा 20 का निमतम रूप होगा 2 बटा 20, minus 3 बटा 5, minus 12 बटे 10 और 6 बटे 10 तो इसका सही अंसर C number होगा यानि minus 3 by 5 इसी तरह हम question number 3 की बात करते हैं तो question number 3 है दोस्तो आपके screen के सामने 3 का बर्ग उसके फोरे का मान क्या होगा 3 के बर्ग C, 3 के घाते 8, 3 के घाते 24 और 3 के घाते 42 तो इसका मान होगा 3 by 8 बी नमबर इसका सही अंसर होगा जो की आपके screen पर दिया गया है इसी तरह हम बात करते हैं question number 4 की तो जियां दोस्तो question number 4 आपके screen पर सो रहा है किसी संख्या का 1 by 5 उसी संख्या से 20 कम है तो समी करण होगा एक्स बटे 5 बराबर एक्स माइनस 20 बी बराबर बी क्या है एक्स माइनस 1 बटा 5 बराबर एक्स माइनस 20 और सी है एक बटा 5 माइनस 20 बराबर एक्स बराबर एक्स बराबर एक्स माइनस 5 तो इसका सही अंसर B नमबर है यानि X-195 बराबर X-20 इसका सही अंसर है इसी तरह हैं बात करते हैं Q5 की तो Q5 जो की आपके स्क्रीन पर सोग रहा है चातरोज 7 बटे 20 का प्रतिसत क्या होगा तो 7 बटे 20 का प्रतिसत निकालेंगे तो पहला 7700% है दूसरा 35% और तीसरा 7% और चौथा 25 बटे 7% तो इसका सही अंसर 35 होगा यानि 35% होगे इसी तरह हम अगला question देख लेते हैं 65 degree map के कोण का पूरक कोण का map क्या होगा तो 25 degree होगा ना की 80 degree होगा ना 15 degree ना 125 इसका सही अंसर होगा 25 degree इसी तरह हम बात करते हैं question number 7 की तो question number 7 जो की आपके screen पर सुह रहा है question number 7 आप देख सकते हैं किसी त्रिभुच के दो अंता कोड़ों का माप साथ डिगरी और चालिस डिगरी है तो तीसरा अंता कोड़ क्या होगा इसका सही अंसर है असी डिगरी, बीस डिगरी, साथ डिगरी और पैसाथ डिगरी तो इसका सही अंसर है असी डिगरी आप देख सकते हैं Q8 की बात करेंगे, तो Q8 जो कि आपके स्क्रीन पर सो रहा है, Q8, किसी 4 cm वाले भुजा का बर्क का छेतर फल क्या होगा, तो 16 cm² होगा, इसमें आप्शन क्या क्या है, 8 cm², 12 cm², 16 cm², और 20 cm², तो इसका सही अंसर है, 16 cm², Q9 की बात करते हैं, तो Q9 है, निमने लिखित संख्याओं का बहुलक होगा, 2, 6, 5, 4, 0, 3, 4, 3, 2, 4, 5, 4, 4, तो इसका सही अंसर है, चौथा नंबर यानि 4, किसी घनाप के सीरसों की संख्या क्या होगी, जी यां दस्तों, किसी घनाप के सीरसों की संख्या क्या होगी, तो इसका सही अंसर है, 8, इसी तरह हम बात करते है question number 11 की question number 11 में क्या है नीचे दिये गए प्रसनों के उत्तलिके समी करन को हल कीजिए 3x plus 2 बराबर 13 दिया गया है तो इसको हल करेंगे 3x बराबर 13-2 3x बराबर 11 हो गया x बराबर इधर 3 चला गया तो 11 बटे 3 हो गया x बराबर 11 में 3 का भाग देंगे तो 3.67 एंसर आजाएगा आपके स्क्रीन पर सो रहा है इसी तरह हम बात करेंगे question number 12 की question number 12 जो की आपके स्क्रीन पर सो रहा है अधी रोहन के घर से school की दूरी by minus 5 मीटर है तो उसे घर से school और school से घर जाने में कुल कितनी दूरी तै करनी पड़ीगी तो रोहन के घर से school की दूरी by minus 5 है और उसको जाने में by minus 5 है और आने में तो by minus 2 बार हो गया by minus 5 और by minus 5 इसम दोनों को जोड़ देंगे तो 2 by हो जाएगा और 5 5 10 हो जाएगा बाई बराबर 10 by 2 हो जाएगा बाई बराबर 5 आया यानि बाई बराबर 5 कहां से आएगा 10 में 2 का भाग देंगे इसी तरह हम बात करते हैं question number 13 की तो question number 13 जो कि आपके screen पर सो रहा है एदी चाय बनाने के लिए दूद और पानी का अनुपात एक अनुपाते 3 रहता है तो 2 लीटर दूद से चाय बनाने में कितनी पानी के वसकता पड़ेगी चुंकि दूद और पानी का अनुपात 1 अनुपाते 3 है अधा 2 लीटर दूद से चाय बनाने की मातरा 6 लीटर होगी दो लीटर दो से बनाने एक मातरा 6 लीटर होगी इसी तरह हम बात करते हैं Q14 तो Q14 जो कि आपके स्क्रीन पर सो हो रहा है 0.50% को लिखिये 0.50 गुड़े 100 इसका मान क्या होगा 005.0% इसका 5% एंसर सही होगा Q15 जो कि आपके स्क्रीन पर सो हो रहा है Q15 आप देख सकते हैं एक बस्त को 1000 में खरीद कर 1100 में बेचा जाता है तो लाब का परिश्चत बताईए 10% होगा पट आप देख सकते हैं लाब परिश्चत बराबर 10% बचेगा आप देख सकते हैं इसी तरह हल पूरा का पूरा कर देजेगा आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाएंगे कोई दिग्कत नहीं है छात्रों अगर चैनल पर नए हो तो वीडियो अच्छा लग रहा हो तो अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा सेर कर दीजे और नए चात्र हों तो चैनल को सब्सक्राइब चरूर कर लीचे देगे चीतर में वहाँ एक्स का मान गयाद कीजे वहाँ एक्स का मान क्या होगा दोस्तों इसमें दिया है पचास साथ और ब्राइक कोंड इसका एक्स का मान गयाद करना है चूंकि त्रिभुज के तीनो कोंड का योग 80 होता है चूंकि त्रिभुज के तीनो कोंड का 180 होता है पचास डिगरी साथ डिगरी दिया गया है पचास डिगरी साथ डिगरी Question No.17 देख लेंगे किसी एक संदिवाहु त्रिभूज में X का मान गयात किज़े संदिवाहु त्रिभूज A वराबर B वराबर C होता है तो C 45 दिया है A और A भी 45 दिया है तो त्रिभूज के तीनो कोड़ों का योग 180 अंस होता है तो देख सकते हैं दोस्तो तो ये प्लस B प्लस C वरावर 180 और 45 धन एकस धन 45 वरावर 180 तो 45 दूना 90 होगा क्या होगा दोस्तो 45 दूना 90 होगा तो अता दीनों तर्भुष सर्वांगसम है Q18 की बात करेंगे तो Q18 दिया गया है आपके स्क्रीन पर दिये गए तर्भुच A, B, C में और तर्भुष P की वर सर्वांगसम है या नहीं एदी हो तो सर्वांगसम संबंद को संकेतित में लिखिए चुकि तर्भुष A, B, C के तीनों विज़ाए तर्भुष P की वर समान है एदी यहां दोनों तर्भुष सर्वांगसम है Q19 जो की आपके स्क्रीन पर सोरा है Q19 एक समानतर चतुर्भुष की एक वज़ा और संकत उचाई के मापकरम सा 4 cm और 3 cm है तो समानतर चतुर्भुष का 6 तरफल गयात कीजिए इसी तरह हैं बात करते हैं Q19 की तो Q19 है दोस्तो जो की आपके स्क्रीन पर सोरा है एक समानतर चतुर्भुष 12 cm होगा इसको लगा सुखे है Q20 है एक पासे को फेकने में 5 आने की प्रेक्टा क्या होगी पासे की फलक 6 होती है एक बार पासे को फेकने में 5 आने की समभावना 1 है और कुल समभावना 6 है इसलिए 5 आने की प्रेक्टा एक बटी 6 होगी Q21 की बात करेंगे Q21 और 22 गीर गुत्तिरी प्रशन है जो की आपके दो दो पांच पांच नंबर के हो सकती है मीना ने 9 पर 7 बारसिक दर से एक बरस पस्चाथ 45 प्याज 45 रुपए के ब्यास में दिये उसे कितने पैसे दीए मूल धन नहीं गयाते दर 9% बारसिक दर समय एक वर्ष दिया गये ब्याज 45 ब्याज बराबर मूल धन गुड़े दर गुड़े समय बटा सव 45 बराबर मूल धन गुड़े 9 गुड़े एक बटा सव इसका सही एंसर आपके स्क्रीम पर सुख क्या हो रहा है मूल धन बराबर 500 क्वश्चन नमबर 21 का आपके सामने स्क्रीम एंसर सो हो रहा है अगर चैनल पर नए उचाओं को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजे क्वश्चन नमबर 22 यह देख सकते है क्वश्चन नमबर 22 में क्या दिया है चैक विविन कच्छों के विद्यार्टिक संक्या नीचे दी गई है इन आकडों के दन्द आलेख को निरूपित कीजिए यह कच्छा दिया गया है इधर विद्यार्टिक संक्या दोस्तो इसका पीडियाब चाहिए लिंक डिस्क्रिप्शन में वाट्सप गुरूप का आप जाकर चोइन कर लेंगे आपको पूरे पूरे पीडिया प्रोवाइड करा देंगे अगर वीडियो अच्छा लगओ तो अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा सेर कर दीचे और अगर चैनल प्रने हो तो चैनल को फटापाट सब्सक्राइब कर लीजिए सभी के सभी वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिये गए हैं आप जाकर चेक आउट कर सकते हैं मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए बाए